बॉन्ड ओडर बॉन्ड ओडर एंड बॉन्ड लेंथ बॉन्ड अलेंथ बॉन्ड ओडर एंड बॉन्ड लेंथ देखो रेजनेंज हाईपर कॉंजिगेशन इन सबका इफेक्ट बॉन्ड लेंथ और बॉन्ड ओडर पर बॉन्ड ओडर पर क्या इफेक्ट होता है देखो इसक इनका केस नहीं है तो सिंपल कैसे मोटी से करेंगे लेकिन क्या ओंपेर कर रहे ना इसलिए मैं साथ में लिख रहा हूँ देखो बॉंड ओडर ओप डाइटोमिक मॉलिक्वल्स देखो इन और गिनिक केमेस्टर का कैसे भी डिटेल में नहीं करना इसमें डारेक्ट में बता र 10 11 12 13 14 15 15 16 17 17 18 19 20 अब आपको करना के देखो आपको देखना है कि अगर टोटल इलेक्ट्रोन मॉलिक्वल के अंदर 14 आते हैं तो बॉंड ओडर होगा 3.0 यहां पर बॉंड ओडर कितना होगा 3.0 देखो जो नीच लिखुंगा नो बॉंड ओडर है अब यहां से आप आगे च बॉंड ओडर 0.3,0.5 डिक्रीच करना है इधर चलोगे तब भी कितना डिक्रीच करना है 0.5 इधर चलोगे तब भी कितना होगा 0.5 डिक्रीच तो देखो 0.5 करें इतर 2,3.0,2.5,2.0 देखो 1.5,1.0,0,0.5,0.0 देखो यह दे किसी डायाटमिक मॉलिक्वल में बॉंड ओ जिरो आता है तो इसा मोलेकुल एक्जिस्ट नहीं करता है अब देख इदर जब आप चलोगे तब आपको 0.5 ही डिक्रीज करना है ठीक है ना करें डिक्रीज तो देखो यहां पर 3.0 3.0 यहां पर होगा 2.5 फिर 2.0 1.5 1.0 0.5 0.0 अब यहां पर देखो आपको यहां से शुरू करना है देखो वन इलेक्ट्रन पर होता है 0.5 फिर 2 पर 1.0 फिर रिपेट होगा 0.5 1.0 0.5 0.0 यही चीज अब आगे रिपेट होगी 0.5 1.0 0.5 0.0 यही चीज आगे रिपेट होगी तो देखो 0.5 हो गया फिर 1.0 फिर 0.5 और 0.0 देखो यह अपनको भी डिटेल में नहीं पढ़ना केस आता है केस नहीं आता आप सुपको पले से आइडिया है एम ओटी के बेसिस पर इसको अपन एक्स्प्लेइन करते है तो अभी एमोटी नहीं पढ़े नहीं अपनको वो तो क्या बॉंड ओडर का केस ताइसले में ने साथ में कम्पेरिजन के लिए बता दिया देखो यह एक्जाम्पल यह आपर देखो जैसे अपन को देखना है ए वन सेवन इनटोटो कितना होगे ऑटन ऑचैनप्रमट ओटर है ओंट दो देखो कितना अ पॉंट अन्य अब यह आप पर एक बाक्रा देख जैसे फ्लोरीन और आईोडीन सब्सक्राइब और ऑयोडीन एलेक्ट्रोन जोड़ने की जुरत नहीं फ्लोरीन का देख लिया मतलब सब का देख लिया इन सभी में भी बॉण्ड ओडर कितना होगा बॉण्ड ओडर वन पॉइंट जीर होगा और केस देखो जिसे महां लो ओटो माइनस टू देख रहे हुआ ऑक्सिजिन के पास एलेक्ट 16 16 और माइनस टू पर आ रहा है कितना हो गया 18 18 पर बॉण्ड ओडर कितना रहा है बॉण्ड ओडर हो गया वन पॉइंट जीरो एटीन इलेक्ट्रोन भी बॉण्ड ओडर यहां पर वन पॉइंट जीरो समझ में आ रहे हैं देखो नेक्स्ट जिसे ओ टू प्लस वन कर दिया ओटू प्लस वन कर दिया तो कितना 8 8 16 16 में से एक दिया 15 बचाना देखो 15 15 इलेक्ट्रोन पर बॉण्ड ओडर कितना है 15 पर देखो 1.5 15 पर 2.5 तो बॉण्ड ओडर होगा 2.5 यह समझ में आ रहे हैं कोई साब देख सकते हो जैसे माल आपको देखना है cn- कार्बन के पास वेलेंस एलेक्ट्रोन कितने है 6 वेलेंस नी टोटल कार्बन के पास 6 नाइटरजन के पास 7 13 हो गया 1 और जोड़ों कितने हो गए 14 14 एलेक्ट्रोन पर बॉण्ड ओडर कितना है बॉण्ड ओडर हो गया 14 पर 3.0 मेरे साब से के लिए रोगा इसमें देखो एक और केस्ट दे 14 electron पर bond order कितना है 3.0 देखो exceptional case exceptional case exceptional case देखो exceptional case है CO plus CO plus के पास electron 13 होगे 14 में से एग गया 13 electron पर bond order कितना रहा है 2.5 लेकिन इसका bond order होता है 3.5 तो exceptional हुआ नहीं हुआ तो यह आपको ध्यान रखना है कैसे explain करते हूँ सब emotica case है अभी अपनको नहीं पढ़ना हूँ सब ठीक है देखो next है जैसे CO plus 2 12 electron 12 electron पर bond order 2.0 आ रहा है जमके इसका bond order होता है 4.0 bond order 4.0 तो exceptional हुआ नहीं हो यह हो गया कि dieatomic molecules में आप bond order कैसे निकालोगी एक बात देन देना कि bond order inversely proportional bond length होता है अब proportional stability होता है ठीके ना यहां पर लिख देता हूँ देखो bond order inversely proportional bond length और proportional bond stability यह होता है करो देखो आप इसको नोट फाले कर ले सबने हो गये यहां तक तो dietomic molecule चाहिए homo dietomic हो चाहिए hetero dietomic हो आप इसके basis पर निकाल सकते हो समझ में आगया होगा किसी कोड़ आउट है क्या नहीं न अब देखते हैं देखो next case देखेंगे पर ने bond order of polyatomic molecule यह तो कर लिया ना सबने ठीक है ना कोड़ावड तो नहीं किसी को कि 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 लिए न देवर्स हैं बंड और आप पॉली एटॉमि कर सब्सक्राइब होग्युआ पॉली एटूमिक हो लिकिल्स पॉले यह कर दुट ापका जाए-उकप , आय!!!! देना यहां पर आपको क्या करना है देखो जैसे एक एक जम्पल की तो इसको मैं समझाता हूं सपोज करो सी डबल बॉंड ओ ओ ओ माइनस ओ माइनस यह है इसका मतलब समझ में आगा ना सी ओ त्री मैंनस टू कार्बोनेट अब देख इसमें डिलोकलाईजिषण कराया पर नहीं यहां पर यह दिलोकलाईजिशनों नेगेटीव यह पर आएगा यह डबल यह पर आ जाएगा तो यह केस हो गया C double bond O O minus O minus जैसे double bond यहाँ पर आया वैसे यहाँ भी आ सकता था तो एक resonating structure और बना देते हैं C double bond O O minus O minus यह इसकी resonating structure हो गई हो गई ना अब आप इन में से किसी भी एक bond को mark कर लो भई एक्चलि उस bond को mark करना है आपको जिसका आपको bond order निकालना है इसको या इसको या इसको लेकिन अभी तो तीनों ही bond सेम है तो आपकी मर्जी पड़े जिसको कर लो लेकिन अगर अलग अलग होते जिस यह अलग होता यह अलग होते यह अलग होता तो उसको mark करते जिसका आपको क्या निकालना है bond order तो अभी तो किसी को भी कर लो सेम है तो किसी एक bond को mark कर दे अब आपको bond order कैसे निकाल नहीं देख look bond order equal देख look number of bonds number of bonds between two bonded atoms two bonded atoms bonded atom number of bonds between two bonded atoms taken upon number of reasoning त्री ऩॉई दो अब डॉब्स बेटोड डेटम टुब डेटम कौन से लेने हैं जो आपने मार्क किये हैं आपक्रों इसके बीच कितने बॉंड है तो यहां पर कितने हैं वन यहां कितने है one total कितने है two one one four total कितने हो गए four four अपन number of resonating structure कितने है three तो यहां पर bond order होगा one point three three अभी मैंने क्या बता है आपकी मर्जी पड़े जिस bond को mark लाप चाहते तो इसको कर लेते अगर इसको mark करते तो one two one तब भी four या रहा है आप चाहते तिसको mark करते कितना था one one two तब भी four या था लेकिन अगर bond अलग-अलग है तो किसको mark करते जिसके लिए आपको bond order calculate करना है समझ में रहे हैं नियार cut out है क्या नहीं न तो एक तो यह हो गया भई देखो bond order आप एसे भी निकाल सकते बांड ओडर एक्वल वन प्लास वन प्लास देखो पाई अपोन सिग्मा एसे भी आप निकाल सकते हो इधर देखो वन अपोन पाई प्लास पाई अपोन सिग्मा देखो बांड ओडर एक्वल वन प्लास पाई बांड कितने देखो पाई बांड कितने वन यह है जैसे बन बांड ओडर किसका निकाल रहे है इसका निकाल है सी डबल बांड ओ एक्जाम्पल ले ले नहीं आप एक्जाम्पल कितरू करते हैं एक्जाम्पल जैसे सी ओ त्री माइनस बंड़ों बाइं निकाले डारेक्ट देखो 1 प्लास पाई बाइं कितने है वन यह एए वन अपन सिग्मा पाई पोण सिग्मा कितने हैं 123 डबल एना डबल में सिग्मा रेक होगा तो यह आपडल त्रे होगे तो यह ऑगया 1.33 आ रही नहीं रहा है तो आप एसे करड़ो चाहे एसे करड़ो कोई फड़क नहीं पड़ता है समझी में रहा है को डाउट है क्या नहीं न देखो और केस लेकर देखते यह सपोच कर अपने बात करें सोपोर माइनस टू अब देखो सोपोर माइनस टू यह हो गया एस डबल बांड ओ डबल बांड ओ ओ ओ माइनस ओ माइनस यह हो गया भाई हो गया ना डारेक्ट इसी कितरों बता दो पाले बॉन्ड ओडर एक कॉल देखो वन प्लास पाई कितने टो अपोन सिगमा कितने वन टो त्री पॉर क्यों डबल में सिगमा एक पाई होगा ना तो वन टो त्री पॉर कितना हो गया 1.5 समझे मारे आप रेजनेटिंग स्टक्चर बना कर देखलो करें रेजनेटिंग स्टक्चर से चलो रेजनेटिंग स्टक्चर इसकी बना रहा हो में देखो एस डबल बांड ओ डबल बांड ओ ओ माइनस ओ माइनस देखो डी लोकिलाइजेशन कराएंगा अब डबल बांड या लासकते हो या लासकते हो या लासकते हो चार पॉसिबिलेटी होगे ना तो देखो सब्दबॉल Bibis यो लें यह लें 오 लेओ यह लेओं सब्दोने डवल पंडउरो बाइटे सब्दस का ले ways double bond O, यह O minus सारे bond सेम है ना किसी को भी mark कर लो इसको कर लो one, यह हो गया यह हो गया, यह हो गया bond order देखना है देखो number of bond between two bonded atom कितने है, two, three, four, five, six कितने हो गये, two, three, four और five, six six by number of resonating structure one, two, three, four six by four, कितना हो गया six by four का मतलब कितना हो गया three by two, equal one point five यह देखो, यह देखो सेम आ रहा है नहीं आ रहा तो अब मेरे साब से clear हो गया होगा, अब मैं कुछ molecule लिख दू, फिर आप उनका bond order calculate करना यह लिख ले बटा सबने हो गया न, देखो आप उनका bond order निकालना मैं कुछ molecules यह आपर लिख देता हो देखो examples, other examples करत के लिख देता हो, other examples examples वह molecule है देखो C, L, O, 4 minus 1 C, L, O, 4 minus 1 NO3 minus O3 CH2 double bond CHCl यह विनाइल कलोराइड है जानते हो न, सभी विनाइल कलोराइड आगे, आई पेसे नोमेनकलेचर नोर, कॉमन नेमिंग, टेरिवटिव नेमिंग, सब कुछ पड़ेंगे पन वह आपर किलेर हो जाएगा अभी थोड़ा बूत आइडे हो गई से सबको, यह न, विनाइल कलोराइड, देखो, यह हो गया, कलोरो बेंजीन, कलोरो बेंजीन, देखो, नेक्स्ट केसे आप ले ले लेते हैं जैसे, इन में आपको बॉंड ओडर देखना है, बेसिकली इन मोलेक्यल्स में, करो देखो, यहां पर बॉंड ओडर आपको इस बॉंड का देखना है, यहां पर बॉंड ओडर आपको इस बॉंड का देखना है, बाकी में तो सारे बॉंड सेम है, ठीके न, बाकी में, जैसे यहां पर सी ओ बॉंड का देखोगे, यहां पर एन ओ बॉंड का देखोगे, यहां पर बता कर देखने हैं करके देखने हैं चलो करते सोल देखो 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 सबसे पहला केस लेते हैं सी एल ओ पॉर CLO for minus 1 देखो यह हो गया CL minus 1 है नहीं आपर तो यह हो गया O minus और बागे CL double bond O यहापर भी double bond O double bond यह होगा यह समझ में आगे अब देखो आपको देखना है bond order bond order देखो किता होगा 1 plus number of pi bond 3 upon number of sigma bond 4 कितना होगा 1.75 यह bond order देखो आपर होगा समझ में आगे है आप resonating structure बना कर देखो कि तब भी यह यह होगा ठीक है ना देखो next जैसे NO3 minus इसका देखना है तो देखो nitrogen यह हो गया देखो यहापर O minus है तो यह O minus और यहापर यह double bond हो यह coordinate bond हो गया समझ में आ रहा है coordinate bond को सिंपल करके अब लिख सकते है plus minus कोई प्रक नहीं पड़ता अब देखो bond order देखना है bond order देखो 1 plus number 5 bond 1 upon number coordinate bond को सिग्मा में काउंट करोगे देखो upon 3 तो कितना होगा 1.3 ती resonating structure बनाओगे तब भी क्या होगा एक बार डॉबल हारा और फिर आएगा पिर आएगा तो इसका में लुगी स्ट्केर में तह तो single आएगा और एक में डबल आएगा तो कितना आएगा double plus single plus simple 4 Cu ध्कन aug morte सेमे तीक सेके न देखो नेक्स्ट कौन है ओ त्री ओ त्री यह हो गया भाई ठीकिना आप चाहते रेजनेटिंग इस्टक्टिर बना ला एक बार इसके इदर इसके इदर कर दो डारेक्ट बेपल देख सकते हैं पॉंड ओडर इकोल 1 प्लास देख पाई 1 है सिगमा टू है तो इकोल 1.5 आ रहा है नहीं आ रहा देखो नेक्ट यह देखो आप जैसे इसके बात करें CH2 डबल बॉंड CHCl देखो डिपरेंट टाइप के अटम है न इसकी रेजनेटिंग इस्टक्टिर बना दो यहाँ से तो CL bond order एकोल कितना होगा देखो नमबर ओप बॉंड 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 टू बॉंड एटम 123 आप ओन रेजनेटिंग स्टक्टिर 2 कितना हो गया 1.5 ठीक है न अब अगर आप नॉर्मली देखते हो तो देखो देखो देन देन यहाँ पर के डिपरेंट टाइप के एटम है न प्लास पाई अपन सिग्मा उसको बेसिकली तब आप काम में लेना जब सारे ही क्या हो सेम हो अब है अभी आप देखोगे तो अभी तो आप भी बैड जाएगा कोई दिक्कत नहीं है देखो पाई कितने है एक सिग्मा कितने है सिग्मा दो द्यान देना यह बाकि के पोची ने रहा ना उधर के बॉंड काउंट नहीं करने को समझ मैंने तो सिग्मा यह पर इन दोना अईडरजन के साथ भी उनको नहीं लेना दिनो क्लाइजेसिन के वल इन दो बॉंडेड अटम और इन दो बॉंडेड एक्टम के भी जा रहा है तो क्या हो गया पाई और अप तो उसको करो कारा समझ मैं रहेना अब देखो नेस्टचिसी की बात करें किर ये है तो ये लो गए बाइब से यह डबल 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 यहां से यह आंपर यह उहां ऐ दिल के जाशन हो गया है थे की ने माइन अश्यां पर दवलक्ले यह आपर दबल बॉड्ट से लप्लास यह दबल डवल यह माइनस यहां से आपर आएगा समझ विर अपर यह हो जाएगा यह डवल ट unus यह यह यहाप डबल यहां पर माइनस आ जाएगा फिर यह डी यह आपर डबल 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 यह आपर डबल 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 यह हो गया हम आपको कौन से बॉंड करती है सीशेल बॉंड करती है ना सीशेल बॉंड को मार्क कर ले यह हो गया यह हो गया यह हो गया यह हो गया बॉंड ओडर आपको देखना है यहां लिख रहा हूं में इनका bond order bond order of CCL bond CCL bond क्या होगा देखो number of bonds between two bonded atoms कितने 1 3 5 7 8 8 by number of resonating structure 1 2 3 4 5 8 by 5 1.6 bond order कितना है है 1.6 मेरे साफ से clear हो गया होगा अच्छा जिसे एन ओटो का देखना है इधर देखो एन ओटो माइनस एन ओटो माइनस का कैसे देखोगे तेके ना देखो यह हो गया एन डाबल बांड ओ डाबल बांड ओ माइनस समझ मैं रहा है न और एक आपर लॉन पेर हो प्राइब है अब देखो यह आप इधर भी बना सकते थे यहária पर इधर भी बना सकते थे मास्ट ए 했던 कि इसका मतलब क्या हुआ तो डारिक्टी यह न तो बॉन्ड ओड confess किरना मांड सिकत्ला है वन सिक मांड नहीं सिकतने स्थ एककोल बन पॉ21पिंट यहा पर होगा मेरे साब से क्लेर हो गया होगा कैसे आपको क्या करना है कर डावट है क्या नहींना निकाल सकते हैं इसको करोदे किसको अब जो कंडिये पर जो नो अब देख बॉन्ड ओडर बॉन्ड लेंध क्या होती है इन्वर्षली प्रपोर्ट नुटी चलो करते हैं कि अभी मिदेख यह देख जाने ना तो अगर आपको बॉन्ड लेंध का ओडर आपसे पूछा जाता है तो आप अब उसको क्या करो चेंज करके देख लो रिवर्स कर दो भई अब इन्वर्सली प्रपोस्टनल है अब एक बात देना देखो सी ओ प्लस का बॉण्ड ओडर कितना है 3.5 सीओं का बॉण्ड ओडर 3.0 लिखाए ना भी ठीक है अब देखो या पर इसकी बॉण्डि writer किसी से इसकी यह एक यह cyn short ऐसका इसका बॉण्ड ओडर लगब और बात करें यह आप नमबर डाल दू वन टो थ्रे पॉर तो देख अगर सी ओ बॉंड लेंथ हमें चाहिए सी ओ बॉंड लेंथ तो ओडर क्या होगा जिस अपोजिट होगा नहीं होगा बॉंड ओडर जहाँ पर कम है वहाँ पर बॉंड लेंथ ज्यादा होगी अच्छा एक और बना देता हो यह आपर जिस यह केस है डबल बॉंड ओ एम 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 यह होगया इसका बॉंड ओडर ओडर भी कम होगा बॉंड 1.5 के आस्पा चला जाता है यह हो गया 5 तो order क्या होगा भी bond length का just opposite तो देख यह आपर होगा 5, 4, 3, 2, 1 यह order होगा किसका bond length का समझ मैं आ रही नहीं आ रहा किसी को cut out है क्या नहीं न अब देखो कुछ case यह आपर बना रहा हूँ ज्यान देना और यह आपर होगया भाइस यह हो गया यह CL आपको देखो CCL bond length का order देखना है CCL bond length आपको order देखना है देखो समझ है न यहापर single bond है यहापर इसमें डवन क रहाएगा यहापर भी double bond करेक्टर रहाएगा जैसे single bond में डबल बन करेक्टर आता है तो बॉंड लेंद गटेगी नहीं गटेगी गटेगी ना अब आपको देखना है इसका बॉंड ओडर देखो बॉंड ओडर यहापर तो 1.0 ही है क्यों कोई डिलोकलाइज़ ने कुछ तोड़ी हो रहा है यहापर बॉंड ओडर अभी निकाला है 1. बॉंड ओड़र कितना और है 1.6 जितना ज़्यादा होगा बॉंड लेंथ तो इसले पर और कि दो क्या कि ने समझ में रहा है सबको अब देखो जैसे यह की से इधा इधा, जैसे ये case लेले, एक तमने लेले CH3, C double bond और CH3, ये हैं, ठीक है ना, एक case अमने लेले यहाँ पर देखो, H C double bond और H, एक case लेले जहें CO3 minus 2, समझ भार है ना, एक case लेले जहें CO2, ठीक है, एक case लेले जहें pH C double bond और CH3, एक case लेले जहें pH, C double bond और pH, अब आपको bond, bond length का order चाहिए, CO bond length, देखो, CO bond length, इसका order आपको देखना है क्या होगा, देखो ये हो गया 1, ये हो गया 2, 3, 4, 5, और 6, CO bond length का order आपको चाहिए, ये कल्डे की समनी तरोला, कल्ले, नोट कर लो, पले इसको चलो, होगे बटा, कल्डे समनी, होगे न, कोई डाउट है किसी को, नहीं है न, चलो इधर देखो सब ये, देखो आपको क्या चाहिए, बॉंड लेंथ का order चाहिए, बॉंड लेंथ का order के से निकल होगे, बॉंड ओडर का inversely proportional होगा, नहीं होगा, अब देखो सबसे पहले तो आप देखो इनका bond order, देखो इन molecules को मैं यहाँ पर लिख रहा हो सभी को, CH3, C double bond O, CH3, देखो द्यान देना, इसमें इसका plus I effect लगेगा, अब plus I effect क्या करेगा, इस delocalization को बढ़ा देगा, और जब यह delocalization होगा, तो क्या होगा, देखो C, O minus, यहाँ पर plus आएगा नहीं आएगा, और यहाँ पर CH3, यह CS3, यह resonating structure, अब द्यान देना, देखो, अगर C double bond O में यह delocalization होता है, तो इस double bond में उतना ही ज़्यादा single bond character आएगा, आएगा नहीं आएगा, double bond में single bond character आता है, तो क्या होगा, bond order गटेगा, single की तरब मो करगे ना, तो bond length क्या होगी, बढ़ेगी, समझी में आ रहा है, एक तो case यह होगा, अब देखो, दूसरा case जैसी यह PH, PH का मतलब यह होगा भई, पिनाल रिंग होगी नहीं, अब यह C double bond O CH3, यहाँ पर तो delocalization और बढ़ेगा, तो इसका मतलब तो यहाँ पर single bond character उड़ जादा हैगा, तो देखो, इन दोनों को और compare करें, तो यहाँ पर single bond character इसके comparison में जादा है, मैं का दो कि यहाँ पर less double bond character होगा, more single bond character होगा, किसके comparison म तुरू वर्क हो रहा है, जबकि यहाँ पर inductive के तुरू वर्क हो रहा है, यह case के लिएर होगे, समझ मेरा है, तो अगर जैसे मैं इसको पस्ट मानलों, इसको second मानलों, चलो अभी एक साथी लिखेंगे, ठीकें, तो यहाँ पर क्या है, less double bond character है, double bond character, यहाँ मैं का दो more single bond character ह single bond character, यह उपर वाले के respect में अपने यहाँ पर लिखेंगे, जबकि यहाँ पर comparatively more double bond character, less single bond character है, देखो, तो यहाँ पर more double bond character, double bond character, character and less single bond character, single bond character, single bond character, यह case हो गया, ठीके न, अब देखो, अपने को देखना है, यहाँ तो simple case हो गया, तो कुल मिला कर अब मैं यही effect लग रहा हूँ, इसका तो कौन से effect हो गया, plus I, इसका plus I, यहाँ पर कोई group है यह ने, इसका plus R, और इसका plus I, इसका plus R, और इसका plus R, और यहाँ पर देखो, CO3-2 में भी निकला था, आपने bond order, 1.33, हारा था नेरा, CO2 में, CO2 के resonating structure बना कर देखला, देखो, डारेक्टी देखलो, O, double bond, C, double bond O, आपको bond order देखना है, देखो, number of, 1 plus number of pi bond 2, upon number of sigma bond 2, हो गया न, 2, 2 sigma, 2 भी पाई है, 2 sigma है, तो यह होगा 2, bond order कितना आगे, इसका, 2 आगय bond order हो गया, 2, bond order equal, 2, अब एक बाद देना, कि अगर में compare करो, तिसका bond order 2 आएगा, या 2 से कम आएगा, इनका bond order 2 आएगा, या 2 से कम है, less than 2 है, भई, क्यों है, क्योंकि polar, या पर polarity आ रहे है, bond में, यह मूह कर रहा है, इसमें single bond character आ चुका है, तिसका bond order less than, 2.0 है, ति इनका जो bond order है न, bond order वो कितना होगा, less than 2.0, इसका भी कितना होगा, bond order less than 2.0, लेकिन 1.5 से तो ज़्यादा होगा, मतलब इनका जो bond order है न, लगबग लगबग यह माना आप तो, bond order यहा पर हो गया, 1.5 से तो ज्यादा होगा, यह लिख दो, bond order, bond order 1.5 से तो ज्य जादा है लेकिन टू पॉंट जीरो से कम होगा यह रेंज होगी इनके लिए कुल मिलाकर इसके लिए बात कर सकते पर कि यह जो सी डबल बॉंड ओए यह पर जो भी गुरूप है इसके लिए बॉंड ओडर यह होगा वन पॉंड फाइब से बॉंड ओडर जादा होगा और 1.5 से जबाओ 2.0 से कम होगा यह पर भी वहीं कैस यह पर भी वहीं कैस है इसमें बान्ड ओडर कितना है 1.3 Просто कितना है टू-पंड जीरो यह bono बॉंड बउसका कैस होगे इसमें बेच का कैस होगे तो बॉंड ओडर सब से कम कापर हुआ देखो इसमें बन पॉंड 3 3 सब से क 3 bond length सबसे ज़्यादा होगी यहापर CO3-2 अब देखो इस से ज़्यादा यहापर तो bond order 2 हो गया लेकिन बाकी में 2 से कम है है या नि इसका मतलब इसकी तो bond length सबसे कम होगी और बाकी जो बचे हुए इनकी bond length तोड़ी ज़्यादा होगी अब इन में आपस में compare करना ही तो देखो plus r effect जितना ज़्यादा होगा न यह इसका यह delocalization उतना ही ज़्यादा होगा double bond में single bond character उतना ही ज़्यादा आएगा bond length उतनी ज़्यादा होगी तो इसका मतलब प्लस r effect आने से bond length बढ़ेगी अगटेगी बढ़ेगी ना तो bond length देखो यहापर तो दोनों तरफ प्लस r है तो bond length ज़्यादा इसमें होगी 6 में तो यहापर number यह डाल दो डिरेक्ट इसका 3 3 के बाद क्या आएगा इसमें plus r वाला क्यों एक केस है bond length थोड़ी से कम हो जाएगी तो देख यहापर 5 इसमें plus r वाला कोई केस है नहीं यहापर देख प्लस h वाले केस है तो इसमें bond length और कम हो जाएगी इसमें तो प्लस आई भी नहीं है यहाप्लस आई है इसमें तो प्लस आई भी नहीं है bond length और कम हो जाएगी जबकि इसकी बात करेंगे तो इसमें तो bond order तू है इसका मुला बॉंड लेंथ और भी कम हो गये फॉर फिर देखलो एक बार सबसे पले बॉंड लेंथ सबसे ज्यादा इसकी क्यों आई इसका बॉंड लें किसमें कितना कम होगा बॉंड पर लेंड करते हैं प्लास अब किसी को को डाउट नहीं होगा समझ मारा है इसको नौट करो पिर कुछ केस वार देखते करो नौट कर ले हैं सबने क्या मैं इसका बॉंड ओडर निकाला तो यह जो लिखा है ना इनका बॉंड ओडर तो इस रेंजी में आता इसका मतलब 1.5 से ज्यादा 2.0 से कब लेकिन यहां तो देखो इसका दो बॉंड ओडर है ना वह तो पॉंड फाइब 1.5 से भी कम आ गया यह लिख ले रहा सुनने कंप्लेट को देखो हमेशा एक बात ध्यान देना कि अगर कई पर भी रेजोनेंस और आइपर कॉंड़ेशन हो तो रेजोनेंस है राइपर कॉंड़ेशन डबल बॉंड में सिंगल बॉंड करेक्टर को बढ़ाता है और सिंगल ब एन्ड हॉइपर को ड्यूगेशन यह पर कोन्जूगेशन र् दब बोंड डॉंड agisoft वाइस वर्शा मतलब क्या हो गया जो इसका just opposite, देखो resonance and hyperconjugation increase the single bond character in double bond and vice versa, मतलब increase double bond character in single bond तो resonance and hyperconjugation होने से single bond में double bond character आ जाते double में single, मतलब single की bond लेन तो क्या होगी? गटेगी और double की बढ़ेगी समझ में आ रहा है इसके basis पर भी आमें compare करना आना चाहिए, चलो कुछ case बनाते हैं देखो CH3, CH double bond CH2 CH3, CH ठीक है double bond और यहाँ पर कर देता हूँ CH2 यहाँ पर H लगा देता हूँ, एक कौण CH3, और next case यह होगया, देखो यह ठीक है, और एक case होगया, CH3, CH3 यह case होगया, देखो यह 1, 2 3, 4 यहाँ परे मार्क कर रहा हूँ, देखो A, B A, B A, B और A, B आपको C, A, C, B bond की bond length को compare करना है देखो bond length bond length of C, A, C, B bond, इसको compare करना है, C, A, C, B bond की bond length को compare करना है तो देखो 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 देन देना यहाँ पर यह bond है double है है यानि एक case और बना देता हूँ, इसमें जिसे यह 5 कर देता हूँ, एक और CH2, double bond CH2 यह 5 नंबर हो गया देखो देखो देन देना C, A, C, B, bond mark कर देखो देखो, सबमें यह, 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 यह और यह आपर यह, यह, भी C, A, C, B, bond की bond length को compare करना है तो देखो देखो देन देना resonance और hyperconjugation क्या करता है double में single bond लाता है single में double bond लाता है तो यह double bond है लेकिन इसमें single bond करेक्ट रहेगा र एंपर संबखराी और पर संब आता है डबल संब आप उसी करो दें से संब करें Pap show याँ सिंगल को फोन पर सिंगहें और नियु कंपर पर निर्ट में मेंगा ث्पालोंद हेंक सल्फःड प्रिया पर डेवल है लेकिन सिक्साइज ए क्या रेज़ोनेन्स हो गया सिंगल यांपर सिंगल और यह पर को थेव Elsa को किय से नहीं कोई तो इस सब से कम खा पर होगी जाँ पर के वल डबल वॉंडि तो डबल बॉंड यहां पर भी यहापर भी यहापर भी यह सिघ्टल बॉंड करेकटर आएगा तो बिगर थे बॉंड लेंथ सबसे ज्यादा थींजन आगे यहां ब्योद्ह सिंगने आप बहले यहां फ़ीन आपरμα तो इसलिए सबसे ज्ञादा तो इसकी कियो तो प्योर सिंगल या तो रेजोनेंस अब नहीं यहां पर भी सिंगल है लेकिन रेजोनेंस की वज़े से कुछ डबल बॉन करेक्टर आगया इसलिए बॉन्ड लेंट तोड़ी से क्या होगी कम हो जाएगी ठीकिन इसमें तो कुछ जिए ही नहीं यह तो प्योर डॉबल है तो हमले बॉन्ड लेंज सब से कम हो नहीं अब कंपेर करी इन दोनों इर में उबल दॉन दॉन कारेक्टर आएगा है आइपर कनंजूंच सींय भॉन प्न जादे होग फ्रेंपर और इस शेया उप्जिप्त की सब हमोगी क्यों क्योंकि आपर तो प्योर डबल है सिंगल बॉल क्रेक्टरिस में आई गाई नहीं कि कि ना तो रेजनेंस ना हाई पर कॉंजूगेशन है इस मेरे साफ से ब्लेर हो गया होगा तेक ना देखो नेक्स्ट कैसी है जैसे यह ले ले आमने सपोच करो यह देखो यह A B यह हो गया देखो यह हो गया A B देखो यह केस देखो यह हो गया A और B आश्वरी A और B ठीक है न और एक के सवर बना देते हैं यह हो गया वही ए और बी देखो आपको ए बी बॉंड की बॉंड लेंद को कंपेर करना है देखो यह पर डबल है यह यह नहीं है लेकिन यह पर प्योर सिंगल है तो सबसे ज़्यादा बॉंड किसको होगे सिंगल के नमबर डाल दो पहले वान टो ट्री और पॉर सबसे ज़्यादा सिंगल की यह हो गया पाश्ट अब इन तीनों में डबल है तो डबल ए तो आप देखोगी यह पर सिंगल बॉंड क्रेक्टर जाधा आता है वहाँ पर बॉंड लेंध जाधा होगी समझी मारा है ना सबसे ज़्यादा सिंगल बॉंड क्रेक्टर का पर आएगा देखो यह हाइपर कॉंडिकेशन का केस अलपाइच 3 2 2 2 2 2 4 और 3 7 7 अलपाइच इसमें कितने अलपाइ कि यह मैं कर्यक्तर देखने में है समझें का इसमें मेरे साब से ग्लेयर हो गया होगा समझ मेरा है ना कट आव टेके किसी को तो अब कर सकते हो ना चलो कल करेंगे प्रियाव से